So hello नमस्कार दोस्तों, SARKARI JOB GYAN के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन रेलवेज भर्ती 2022 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, railway recruitment cell central railway की तरफ से निकाली गई बम्पर भर्तियों की अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ में बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर आपकी कितनी वैकेंसीज रखी गई हैं, कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कितने पदों पर ये वैकेंसीज हैं, साथ ही में दोस्तों कौन कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं, आपका पे स्केल कितना प्रोवाइड आपको यहाँ पर किया जाएगा, इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सो वीडियो को लाइक जरूर देखिएगा। साथ ही मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली सभी नई लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी के साथ में फ्रेंड्स, नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपने स्टेट का नाम और अपना नाम लिखना बिल्कुल मत भूलना, ताकि आपके स्टेट की वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन भी आप तक सबसे पहले पहुंचाई जा सके। सो चलिए फ्रेंड्स, ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलते हैं एंड इस भर्ती से संबंधित अदर अपडेट के बारे में बात करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है एंड ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर इस भर्ती से संबंधित इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ से आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं central railway railway recruitment cell की तरफ से वैकेंसीज है। एंड यहाँ पर हम बात करते हैं ओपनिंग डेट की, तो 17 जनवरी से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुए हैं और 16 फरवरी 2022 आपकी लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है। टोटल वैकेंसीज की बात कर ले तो यहाँ पर 2422 पद रखे गए हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसी के साथ में दोस्तों आगे की बात कर लें तो मोड ऑफ सिलेक्शन आप यहाँ से चेक कर पाएंगे कि आपका मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पर क्या रहने वाला है। तो यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे दोस्तों, अगर आप यहाँ पर मैट्रिकुलेशन पास हैं दोस्तों, अगर यहाँ पर 10वीं पास हैं तो भी आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों अगर हम बात कर लें अदर अपडेट के बारे में, वैकेंसीज की डिटेल के बारे में बात कर लें तो सबसे पहले आप यहाँ से क्लस्टर और यूनिट्स चेक कर पाएंगे कि आपकी कौन कौन सी यूनिट से वैकेंसीज रखी गई हैं। नंबर ऑफ यहाँ पर आप मुंबई क्लस्टर से वैकेंसी चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों अदर जो क्लस्टर्स हैं उनके, उनकी भी जो है अपडेट आप यहाँ से ले सकते हैं और ये भी चेक कर सकते हैं कि कौन से क्लस्टर से कितनी वैकेंसीज निकाली गई हैं। सो उसकी अपडेट आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ले पाएंगे। मैं आपको अदर अपडेट के बारे में बता देता हूँ यहाँ पर कि आपका जो है सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह क्या रहेगा, किस तरीके से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में अगर बात कर ले तो आपकी मिनिमम एज 15 साल यहाँ पर होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड 24 साल आपकी यहाँ पर मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए। अगर आपकी 24 साल से ज़्यादा एज है तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। वहीं दोस्तों S C S T candidate को यहाँ पर 5 साल की छूट दी जाएगी, मतलब कि 29 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एंड ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल की गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार छूट दी जाएगी, मतलब कि 27 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक कर सकते हैं कि general category, SC category, OBC category के लिए क्या जो है डीओबी रखी गई है। इसी के साथ में दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक्स सर्विसमैन या फिर डिसेबिलिटी कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर 10 साल की अपर एज लिमिट छूट दी जाएगी।
Ex serviceman candidate के लिए भी यहाँ पर कुछ जो है एज में रिलैक्सेशन प्रोवाइड किए जाएंगे। मिनिमम क्वालिफिकेशन अगर आप यहाँ पर टेन प्लस टू का जो है कंप्लीट कर चुके हैं फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ में, तो आप आवेदन कर सकते हैं। सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फीस जमा करवानी होगी जो कि नॉन रिफंडेबल रहेगी। एंड इसी के साथ में दोस्तों आप इस भर्ती के लिए जो है ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, मतलब कि debit card, credit card, net banking और यूपीआई के थ्रू आप जो है अपना एप्लीकेशन फीस जमा करवा पाएंगे। एंड इस भर्ती से संबंधित अदर इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दिया गया है कि किस तरीके से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। So R R C C R dot com पर जाकर के आपको इसका जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना, कर लेना है। एंड इस भर्ती से संबंधित इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन एप्लीकेशन फॉर्म भी सबमिट कर सकते हैं भर करके। वो मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से इसका ऑनलाइन फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको इसके फोटो सिग्नेचर से संबंधित या फिर जो डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं उनसे संबंधित इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। Last date for recipient of application की बात कर लें तो सोलह फरवरी तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेनिंग पीरियड आपका जो रहेगा वो भी आप यहाँ से चेक कर पाएंगे कि आपका जो है ट्रेनिंग पीरियड क्या रहेगा। एंड इसी के साथ में दोस्तों बात करते हैं कि आप किस तरीके से इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको क्लिक है टू अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पर ऑलरेडी लॉगिन कर चुके हैं तो आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना है। अदरवाइज आप यहाँ पर क्लिक है टू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से अपना जो है स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप स्टेट सेलेक्ट करते तो अगर आपके पास में आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर आधार कार्ड या फिर आ, अगर आपके पास में आधार कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पर दे देना है, जो भी आपके आधार कार्ड नंबर है वो आधार कार्ड नंबर देने के बाद में आपको यहाँ पर अपना जो है नाम यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए मैं कोई भी एक नाम डाल देता हूँ, उसके बाद में आपको फादर नेम डालना है। फिर यहाँ से आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जेंडर है। उसके बाद में कम्युनिटी यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट कर लेनी है, कौन सी कैटेगरी से आप हैं तो आप यहाँ पर कम्युनिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको ईमेल आईडी डाल देनी है एंड उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद में आपको जो है अपनी डीओबी सेलेक्ट करनी होगी। डीओबी सेलेक्ट करने के बाद में आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं दोस्तों आपका जो है यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ है, कितने ईयर, कितने मंथ और कितने जो है डे हो चुके हैं वो आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। अगर आप हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ पर आपको यस करना होगा, अदरवाइज आप नो पर भी टिक कर सकते हैं। एंड इसी के साथ में दोस्तों एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट अगर आप हैं तो आप यहाँ पर यस कीजिए, अदरवाइज यहाँ पर नो कर दीजिए। या फिर आप जो है दोस्तों इसी के साथ में सर्विस डिफेंस पर्सनल से है तो भी आप यस कर सकते हैं। एंड अगर आपके पास में आईटीआई क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पर आईटीआई क्वालिफिकेशन में कौन से ट्रेड से हैं वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर जो है कौन सी कैटेगरी से आप जो है सबमिट करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है और आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड बना करके आपको लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है। सो इस तरीके से दोस्तों रेलवे से जो वैकेंसी निकाली गई है इनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो तो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। एंड इस भर्ती से संबंधित अगर कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर चेक कर लें, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया हुआ है। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से आप जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं एंड इस भर्ती से संबंधित और अदर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके सभी को कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली सभी नई लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।